शराब दुनिया में सबसे व्यापक रूप से इस्तेमाल किए जाने वाले मनोवैज्ञानिक पदार्थों में से एक है। वह सैकड़ों वर्षों से विभिन्न संस्कृतियों का भी हिस्सा रहा है। शराब पीने के गंभीर परिणाम हो सकते हैं। ये विभिन्न प्रकार के कैंसर, जठरांत्र रोगों और चयापचय समस्याओं से जुड़ा हुआ है। समय के साथ शराब के नियमित उपयोग से शराब पर निर्भरता व आपसी का खतरा पैदा हो सकता है। यह एक व्यक्ति के जीवन पर गंभीर रूप से शारीरिक व भावनात्मक रूप से असर कर सकता है। मादक पेय में रासायनिक इथेनॉल होता है, जो एक छोटा अणु है, जो मस्तिष्क में विभिन्न निरोधात्मक और उत्तेजक न्यूरोट्रांसमीटर मार्गों की गतिविधि को कम करता है। निरोधात्मक न्यूरोट्रांसमीटर केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में न्यूरॉन्स को एक कार्रवाई क्षमता को कम करने की संभावना बनाते हैं और मस्तिष्क के प्रमुख निरोधात्मक न्यूरोट्रांसमीटर गामा एमिनोब्यूट्रिक एसिड या गाबा बंद स्विच के रूप में कार्य करता है और मस्तिष्क गतिविधि को प्रतिबंधित करता है। इथेनॉल एक गाबा एगोनिस्ट है, इसलिए जब यह गाबा रिसेप्टर्स को बांधता है तो यह उस निरोधात्मक संकेत को और भी मजबूत बनाता है। इथेनॉल भी ओपियोइड रिसेप्टर्स को सक्रिय करता है और एंडोर्फिन के रूप में ज्ञात अंतर्जात मॉर्फिन की रिहाई को प्रेरित करता है। ओपियोइड्स तब नाभिक वाहिका में डोपामिनर्जिक न्यूरॉन्स पर रिसेप्टर्स को बांधता है, जो मस्तिष्क के उस हिस्से में डोपामाइन और सेरोटोनिन की रिहाई को ट्रिगर करता है। इथेनॉल एक ग्लूटामेट विरोधी के रूप में भी काम करता है। दूसरे शब्दों में, इथेनॉल ग्लूटामेट को रोकता है, जो एक उत्तेजक न्यूरोट्रांसमीटर है, जो ग्लूटामेट रिसेप्टर्स के लिए बाध्यकारी है, जिससे यह कम संभावना है कि उन न्यूरॉन्स में गतिविधि बढ़ जाएगी। इन न्यूरोट्रांसमीटर्स पर इथेनॉल का संयुक्त प्रभाव मस्तिष्क में स्थान के आधार पर भिन्न होता है। उदाहरण के लिए, नाभिक अकुम्बेंस और अमिगडिला में जो मस्तिष्क के इनाम केंद्र हैं, इथेनॉल सुखद या पुरस्कृत भावनाएं पैदा करता है, जैसे कि उत्साह। यह महत्वपूर्ण है क्योंकि अगर किसी व्यक्ति का मानना है कि शराब पीने से उत्साह बढ़ता है तो वह फिर से पीने की संभावना रखते हैं। सेरेब्रल कॉर्टेक्स में मस्तिष्क का विचार प्रसंस्करण केंद्र इथेनॉल सब कुछ धीमा कर देता है, जिससे यह सोचना और स्पष्ट रूप से बोलना मुश्किल हो जाता है। इथेनॉल भी प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स की तरह व्यवहार निषेध केंद्रों को धीमा कर देता है, जिससे लोग अधिक आराम और कम आत्म जागरूक महसूस करते हैं। सेरिबेलम में आंदोलन और संतुलन के लिए जिम्मेदार क्षेत्र इथेनॉल के कारण व्यक्तियों को अपना समन्वय खोना पड़ता है, जिससे ड्राइविंग जैसे जटिल कार्य करना या चलना कठिन हो जाता है। इथेनॉल हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी ग्रंथियों को भी प्रभावित करता है, जो विभिन्न हार्मोन और मनोदशा को नियंत्रित करते हैं। इन क्षेत्रों में जो सांस, चेतना और शरीर के तापमान जैसे स्वचालित कार्यों को नियंत्रित करता है, इथेनॉल तंत्रिका बढ़ाता है, लेकिन एक व्यक्ति की सेक्स में संलग्न होने की क्षमता को कम करता है। मेड्यूला में जो सांस, चेतना और शरीर को तापमान जैसे स्वचालित कार्यों को नियंत्रित करता है, इथेनॉल तंत्रिका बढ़ाता है, श्वास को धीमा करता है और शरीर के तापमान को एक बिंदु तक कम करता है, जहाँ यह जीवन के लिए खतरा है। मादक पेय में इथेनॉल की मात्रा भिन्न होती है। उदाहरण के लिए, बियर 355 ml या 12 द्रव ओंस में आमतौर पर 5 प्रतिशत इथेनॉल होता है। शराब के 148 ml या 5 द्रव ओंस में मात्रा के हिसाब से 12 प्रतिशत इथेनॉल होता है। 40 ml या 80 प्रूफ औसत अम्ल जैसे कि रम, टकीला या विस्की के डेढ़ द्रव ओंस में 40 प्रतिशत इथेनॉल होता है। मात्रा में इन तीनों मादक पेय इसलिए लगभग 18 ml शुद्ध इथेनॉल है। किसी व्यक्ति पर इथेनॉल का प्रभाव सीधे रक्त में शराब की मात्रा से संबंधित होता है या बीएसी, जिसका मतलब खून में इथेनॉल की मात्रा कितनी प्रतिशत है। बीएसी इथेनॉल की मात्रा के साथ साथ एक व्यक्ति के रक्त की मात्रा से प्रभावित होता है, उनके आकार व लिंग पर निर्भर करता है, साथ ही स्थितिजन्य कारक जैसे उन्हें कितना खाना या पीना पड़ता है, वे अन्य पदार्थ या दवाएं क्या हो सकती हैं, शराब के लिए शरीर का उपयोग करना और कितना अच्छा है। शून्य से शून्य पॉइंट वन फाइव परसेंट की बीएसी में लोग आमतौर पर आराम और खुश परंतु अस्पष्ट वाणी धीमी हो सकती है व समन्वय और संतुलन के साथ कुछ कठिनाई भी हो सकती है। 0.06 परसेंट से 0.15 परसेंट की रक्त शराब सामग्री में वाणी, याददाश्त, एकाग्रता व समन्वय में अधिक हानि होती है व कुछ व्यक्ति आक्रामक और यहाँ तक हिंसक भी हो सकते हैं। ड्राइविंग जैसे जटिल कार्य खतरनाक हो सकते हैं। यही कारण है कि कई देशों में 0.08 परसेंट या उससे अधिक की रक्त शराब सामग्री के साथ ड्राइव करना अवैध है। 0.16 परसेंट से 0.50 परसेंट लोगों के रक्त में अल्कोहल की मात्रा से ब्लैकआउट्स या पीरियड्स के साथ अल्कोहल विषाक्तता का अनुभव किया जा सकता है। उल्टी, यहाँ तक कि चेतना का नुकसान भी हो सकता है। अंत में 0.31 परसेंट से ऊपर रक्त अल्कोहल की मात्रा में अल्कोहल का प्रभाव श्वास को गंभीर रूप से दबा सकता है और यहाँ तक कि मृत्यु भी हो सकती है। समय के साथ व्यक्ति लगातार शराब का उपयोग करते हैं व इसके प्रभावों के प्रति सहिष्णुता विकसित कर सकते हैं। इसका मतलब यह है कि बार बार उपयोग के साथ उनके पास शराब के लिए कम प्रतिक्रिया होती है और इसीलिए मूल प्रतिक्रिया प्राप्त करने के लिए बढ़ी हुई खुराक की आवश्यकता होती है। सेलुलर स्तर पर कुछ सिद्धांत हैं जो बताते हैं कि ऐसा क्यों होता है। एक यह है कि इथेनॉल के बार बार संपर्क में आने से गाबा, ग्लूटामेट, डोपामाइन और सेरोटोनिन रिसेप्टर्स अल्कोहल के प्रति संवेदनशील हो सकते हैं।
एक और यह है कि न्यूरॉन्स इन रिसेप्टर्स को सेल वॉल से डाउन रेगुलेशन नामक प्रक्रिया में हटा सकते हैं, जिससे बाइंडिंग के लिए कम रिसेप्टर्स उपलब्ध होते हैं। या तो परिदृश्य में सहिष्णुता की शराब की उच्च और उच्च खुराक की आवश्यकता की ओर जाता है और अक्सर ऐसा होता है कि सहिष्णुता शराब के उपयोग को कम करने के बाद भी लंबे समय तक रह सकती है। मादक पेय में रासायनिक इथेनॉल होता है, जो एक छोटा अणु है जो मस्तिष्क में विभिन्न निरोधात्मक और उत्तेजक न्यूरोट्रांसमीटर मार्गों की गतिविधि को बढ़ाता है। अब मान लीजिए कि आप आराम कर रहे हैं, बिना शराब या कुछ भी अपने इनाम के रास्ते के को उत्तेजित करते हुए। इस स्थिति में आपका मस्तिष्क आपके हृदय की दर, रक्तचाप और सामान्य अवस्था में रहने की स्थिति को होम्योस्टेसिस कहते हैं। अब मान लें कि आपका गुप्त क्रश आपको ये एक मैसेज भेजता है, अचानक आपको पसीना आने लगे और अनुभूति हो सकती है कि आपके हृदय की गति थोड़ी सी बढ़ रही है। अब आप अपने सामान्य स्तर के होम्योस्टेसिस से ऊपर हैं क्योंकि कुछ बदल गया है, है ना? लेकिन ये लंबे समय तक उस तरह नहीं रहता है। आपका मस्तिष्क इन आधारभूत चीज़ों को वापस ले आता है। बार बार शराब के सेवन से कुछ चीज़ें होने लगती हैं। मान लें कि आप एक विशिष्ट सेटिंग में पीते हैं, जैसे कि रसोई में शाम पाँच बजे, और एक अवसादग्रस्त होने के कारण यह सब कुछ कम कर देता है, जिसमें हृदय की गति, रक्तचाप और जागना शामिल है। आपका मस्तिष्क स्मार्ट है, वह अगली बार उस पैटर्न को उठा लेगा। अब अगली बार शाम पाँच बजे रसोई घर में मस्तिष्क पूर्ववर्ती रूप से कार्य करना बढ़ाता है, क्योंकि यह जानता है कि जब आप शराब पीते हैं तो सब कुछ घटने वाला है। अब शाम के पाँच बजे के आसपास आप किचन में हैं, वहाँ शराब नहीं है। उस स्थिति में मस्तिष्क अभी भी हृदय गति और रक्तचाप को बढ़ाता है, लेकिन शराब के प्रभाव के कारण परिवर्तन नहीं होते हैं और इसीलिए व्यक्ति भयानक महसूस कर सकता है। इन्हें निकासी लक्षण कहा जाता है। ये लक्षण उस बिंदु तक बने रह सकते हैं जहां किसी व्यक्ति को सामान्य महसूस करने के लिए शराब की आवश्यकता हो सकती है। यदि ऐसा है तो उन्हें शराब पर निर्भर माना जाता है। अब दूसरी तरफ मान लीजिए कि आप अपरिचित सेटिंग में शराब का उपयोग करते हैं, जैसे कि रात के 11 बजे पार्टी में। ऐसी स्थिति में आपका शरीर शराब के लिए तैयार नहीं है व आपके पास शारीरिक रूप से ऐसा कुछ नहीं है जो शराब के प्रभाव को कम करने में मदद करे। इस मामले में यह ओवरडोज का कारण बनता है और ऐसा अक्सर होता है। अल्कोहल निकासी के लक्षणों में चिंता, अवसाद, चिड़चिड़ापन, थकान, कंपकपी, धड़कन बढ़ना, त्वचा का पतला होना, पुतलियों का पतला होना, पसीना आना, सिर दर्द, नींद ना आना, उल्टी, यहाँ तक कि दौरा आना भी शामिल है। निकासी की एक गंभीर जटिलता जिसे डिलीरियम ट्रिमेंस बोलते हैं, शराब छोड़ने के कुछ दिन के अंदर दिख सकता है। वह कुछ लक्षण दिख सकते हैं जैसे कि बुखार, तीव्र चिड़चिड़ापन, दृश्य मतिभ्रम व स्पर्श मतिभ्रम जैसे लक्षण शामिल हैं, जहां ऐसा महसूस होता है कि त्वचा पर कुछ रेंग रहा है। यह लक्षण इतने गंभीर होते हैं कि इसमें मृत्यु भी हो सकती है।
इसीलिए यह देखते हुए कि शराब की वापसी कितनी खतरनाक हो सकती है, लोग इनसे बचने के लिए पीते रहते हैं। इस प्रक्रिया को नकारात्मक सुदृढ़ीकरण कहते हैं। नकारात्मक सुदृढ़ीकरण या असुविधा से बचने के लिए अधिक पीना अक्सर सकारात्मक सुदृढ़ीकरण के साथ संयोजन करता है या उत्साह बढ़ाने के लिए अधिक पीने और शराब की लत या शराब उपयोग विकार की ओर जाता है। अब DSM-5 के मुताबिक शराब के सेवन के एक विकृत पैटर्न के रूप में शराब उपयोग विकार को परिभाषित किया गया है, जिसमें पिछले वर्ष के भीतर कम से कम दो व्यवहार शामिल हैं। पहला, इरादा से अधिक शराब का सेवन। दूसरा, शराब के उपयोग में कटौती करने में असमर्थ होना। तीसरा, शराब के उपयोग में ज़्यादा समय लगाना। चौथा, शराब के उपयोग के लिए तलब होना। पांचवा, शराब के उपयोग से जिम्मेदारियों का प्रभावित होना। छठा, अगर ये पारस्परिक समस्याओं का कारण बनता है तब भी शराब का उपयोग करना। सातवां, शराब का उपयोग करने के लिए महत्वपूर्ण गतिविधियों पर ध्यान न देना। आठवां, शारीरिक रूप से खतरनाक स्थितियों में शराब का उपयोग करना, जैसे गाड़ी चलाते समय। अगला, शराब का सेवन करना भले ही उसकी शारीरिक या मनोवैज्ञानिक समस्या को बदतर कर रहा हो। शराब के प्रति सहनशील होना व शराब की वापसी के लक्षण महसूस करना। इन लक्षणों में से दो या तीन का होना मामूली माना जाता है, चार या पाँच का होना मध्यम माना जाता है, छः या इससे अधिक का होना गंभीर माना जाता है। यहाँ तक कि हल्के शराब उपयोग विकार के कारण दुर्बल हो सकते हैं, क्योंकि यह किसी व्यक्ति के काम पर या रिश्तों में काम करने की क्षमता पर असर करता है। इसके अलावा शराब के उपयोग के विकार के दीर्घकालिक स्वास्थ्य परिणाम गंभीर हैं। क्रॉनिक शराब का उपयोग हृदय को नुकसान पहुंचा सकता है, जिससे कार्डियोमायोपैथी पैदा होती है, जहां हृदय की मांसपेशियों में खिंचाव होता है और एक बड़ी फ्लॉपी सेक की तरह इसकी अतालता या अनियमित दिल की धड़कन के साथ साथ स्ट्रोक जैसी अन्य समस्याएं भी हो सकती हैं। क्रॉनिक शराब का उपयोग भी यकृत में भड़काऊ परिवर्तन का कारण बन सकता है, इसकी कार्य करने की क्षमता को प्रभावित करता है। जटिलताओं में स्टीटोसिस, स्टीटोहेपेटाइटिस, फाइब्रोसिस और सिरोसिस शामिल हैं। इसी तरह यह अग्नाशय शोथ का कारण बन सकता है, अग्नाशय की सूजन भी हो सकती है। शराब का सेवन मुंह, ग्रासनली, गले, यकृत और स्तन कैंसर सहित कुछ कैंसर के विकास के जोखिम से जुड़ा हुआ है। अंत में, शराब की लत वाले लोगों में विटामिन की कमी को देखना आम है। मोटे तौर पर खराब आहार के कारण माना जाता है। इससे वर्निक-कोर्साकॉफ सिंड्रोम जैसी समस्याएं हो सकती हैं, जो शराब के पुराने उपयोगकर्ताओं में थियामिन की कमी के परिणाम स्वरूप होती है और दृष्टि परिवर्तन, गतिभंग जैसी समस्याएं का कारण बनती है, जो आंदोलन और संतुलन बिगड़ी हुई स्मृति के बाद समस्या है।
अत्यधिक शराब के सेवन से व्यक्ति का जीवन भी समाप्त हो सकता है, जो अक्सर गंभीर हृदय और श्वसन अवसाद के कारण होता है। इस बिंदु पर जहां व्यक्ति चेतना खो सकता है, सांस रुक सकती है। शराब उपयोग विकार वाले व्यक्तियों के लिए सबसे प्रभावी उपचार व्यक्तिगत और समूह चिकित्सा का एक संयोजन है। उदाहरण के लिए, प्रेरक साक्षात्कार एक व्यक्तिगत चिकित्सा है जिसका उपयोग यह समझने के लिए किया जाता है कि कोई व्यक्ति शराब का उपयोग बंद करना चाहता है और उपचार के लिए विशिष्ट बाधाओं की पहचान करता है। संज्ञानात्मक व्यवहार थेरेपी एक व्यक्ति को वापसी के बारे में जानने में मदद कर सकती है, शराब के सेवन के लिए विचार, भावनाओं और व्यवहारों पर चर्चा कर सकती है और उपयोग के लिए ट्रिगर नेविगेट करने की योजना बना सकती है। व्यक्तिगत उपचारों के अलावा सहकर्मी सहायता कार्यक्रम जो समूह चर्चा का उपयोग करते हैं, जो व्यक्तियों को शराब के उपयोग के समाप्त करने में मदद करने के साथ साथ एक दूसरे को जवाबदेह रखने और अपने सहायता समूहों के निर्माण के लिए एक स्थान प्रदान करते हैं। शराब पर निर्भरता के लिए दवाएं भी हैं जिनमें नाल्ट्रेक्सोन, एसिम्प्रोसेट और डाइसल्फिराम शामिल है, जो चिकित्सा के साथ मिलकर काम करते हैं। नाल्ट्रेक्सोन एक म्यू ओपियोइड रिसेप्टर विरोधी है जो शराब के नशे के प्रभाव व भावनाओं को रोकता है। इससे शराब उपयोग विकार वाले लोगों को भारी पीने को कम करने में मदद मिल सकती है ताकि वह उपचार जारी रखने और रिलैप्स से बचने के लिए प्रेरित रहें। तीव्र वापसी के बाद अकम्प्रोसेट दिया जाता है जो शराब से बाधित होने वाले गाबा व ग्लूटामेट मार्ग को पुनः स्थापित करता रहे। अंत में डाइसल्फिराम जो एंजाइम एसिटल्डिहाइड डिहाइड्रोजिनेज को बाधित करके कम करता है। शरीर में शराब को एसिटल्डिहाइड में बदल दिया जाता है, जिसे बाद में एल्डिहाइड डिहाइड्रोजिनेज द्वारा तोड़ दिया जाता है। इसलिए अब एसिटल्डिहाइड डिहाइड्रोजिनेज को रोक दिया जाता है तो एसिटल्डिहाइड स्तर का निर्माण होता है और शराब के सेवन के तुरंत बाद होने वाले हैंगओवर के प्रभाव का कारण बनता है, जिसमें यह संभावना कम हो जाती है कि कोई व्यक्ति फिर से शराब पिएगा। ठीक है, त्वरित पुनरावृत्ति के रूप में शराब का सेवन मस्तिष्क में विभिन्न न्यूरोट्रांसमीटर और तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है, जो शुरुआत में सुखद या सुखद होने वाली हानि पैदा करता है। लेकिन अगर शराब जारी रहती है तो यह और अधिक समस्याग्रस्त और अप्रिय बन सकता है। लंबे समय तक उपयोग सहिष्णुता का कारण बन सकता है, जो समान प्रभाव को प्राप्त करने के लिए बढ़ती खुराक की आवश्यकता है। साथ ही निर्भरता जो सामान्य रूप से कार्य करने के लिए शराब पर निर्भरता है। सबसे प्रभावी उपचार में चिकित्सा और दवाओं का संयोजन शामिल है, परिवार व दोस्तों से बहुत प्यार और समर्थन के साथ।